आज हम बनाएँगे मूली के पराठे। सबसे पहले हम फिलिंग तैयार करेंगे। हमने एक किलो मूली को धोकर छील लिया है और इसे कद्दूकस करके अच्छे से निचोड़ लिया है। हमने डेढ़ बड़ी चम्मच तेल गरम कर लिया है। इसमें हम एक चम्मच जीरा डाल लेंगे। हम इसमें चुटकी भर हींग और एक चम्मच धनिया पाउडर डाल लेंगे और फिर हम इसमें जो है मूली डाल लेंगे। अब हम इन्हें अच्छे से मिला लेंगे, जिससे कि हमारा मसाला पूरे में अच्छे से मिल जाए इस तरह से। अब हम इसमें स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डाल लेंगे। हमने इसमें दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है। इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। हम इसमें डेढ़ चम्मच नमक डाल रहे हैं। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे, जिससे कि हमारे मसाले पूरे में अच्छे से और बराबर मिल जाएँ। और अब हम इसे मीडियम आग पर पकाएँगे और इसे हम बीच बीच में चलाते रहेंगे। दस मिनट हो चुकी है और हमारी फिलिंग अच्छे से पक चुकी है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। हमने आटे को नमक डालकर पानी की सहायता से गूँथ लिया है। अब हम इस तरह से लोई तैयार करेंगे और हम लोई को इस तरह से करेंगे जिससे कि ये फिलिंग भरने के लिए तैयार हो जाए। अब हम इसमें फिलिंग भर लेंगे इस तरह से और अब हम इसे इस तरह से बंद करेंगे। अब हम इसे इस तरह से करेंगे जिससे कि अच्छे से बंद हो जाए। और अब हम इस पर सूखा आटा लगा लेंगे और अब हम इसे इस तरह से करेंगे और इस पर हम दोबारा से सूखा आटा लगा लेंगे। अब हम पराठे को अच्छे से बेल लेंगे इस तरह से। हमने तवा गरम करके तवे पर पराठा रख लिया है। इसे हम मीडियम आग पर पकाएँगे। यह दोनों तरफ़ से हल्का हल्का पक चुका है। अब हम इस पर घी या ऑयल लगा लेंगे। हमें पूरे पराठे पर अच्छे से तेल लगाना है इस तरह से। हमें तेल पराठे के दोनों तरफ़ लगाना है और इसे हमें मीडियम आग पर पकाना है। हमारा पराठा अच्छे से पक चुका है और यह खाने के लिए तैयार है। पराठे को हमें पलट पलट कर दोनों तरफ़ से बराबर सेकना होता है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।